माफिया atique ahmad और उसके भाई अशरफ की प्रयागराज में हत्या को लेकर यूपी में सियासत तेज हो गई है, जहां विपक्षी पार्टियां इस मामले को कानून व्यवस्था की स्थिति से जोड़ते हुए yogi adityanath सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है, तो वहीं atique ashraf की मौत के बाद cm yogi का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि यूपी में अब दंगे नहीं होते, यूपी में अब कानून का राज है। अब कोई पेशेवर अपराधी और माफिया किसी उद्यमियों को डरा धमका नहीं सकता है। उत्तर प्रदेश आज आपको बेहतरीन कानून व्यवस्था की गारंटी देता है।
कोई पेशेवर अपराधी और माफिया किसी उद्यमी को फोन से डरा धमका नहीं सकता है, कोई नहीं डरा धमका सकता है। उत्तर प्रदेश आज बेहतरीन कानून व्यवस्था की गारंटी आपको देता ही है, लेकिन जो दो अन्य कलंक यूपी में थे कि जहां से यूपी में घुसो, जहां से गट-, सड़कों में गड्ढे दिखाई दें, समझ लो उत्तर प्रदेश की सीमा आ गई है। लेकिन आज उत्तर प्रदेश की इंटर स्टेट कनेक्टिविटी को हम लोग फोर लेन के साथ जोड़ चुके हैं।
बात करें atique ahmad केस की तो अब इस मामले में एक नया खुलासा हुआ है। दरअसल साबरमती जेल में बैठकर भी अतीक लोगों को धमकाने से बाज नहीं आता था। अतीक के Whatsapp Chat से खुलासा हुआ है कि किस तरह वो सलाखों के पीछे से वसूली का रैकेट चलाता था और मुस्लिम नाम के एक बिल्डर को अतीक ने अपने बेटे को पैसा पहुंचाने को कहा था। अतीक ने कहा था कि जल्दी हालात बदल जाएंगे और अतीक ने इस चैट में ये भी कहा था कि मैं मरने वाला नहीं हूं। तो उधर माफिया atique ahmad की पत्नी शाइस्ता परवीन की भी एक चिट्ठी सामने आई है, जो उसने उमेश पाल हत्याकांड के बाद 27 फरवरी को मुख्यमंत्री yogi adityanath को भेजी थी। शाइस्ता ने चिट्ठी में लिखा था कि उमेश पाल मर्डर केस में उनके और उनके पति atique ahmad, देवर अशरफ और बेटे असद के खिलाफ साजिश रचने का आरोप निराधार है। शाइस्ता के मुताबिक सीसीटीवी फुटेज के आधार पर बेटे अली को शूटर बताने का आरोप भी बेबुनियाद है। चिट्ठी में शाइस्ता ने इसे राजनीतिक रंजिश का मामला बताते हुए कहा कि बसपा ने जब से उन्हें प्रयागराज में मेयर का प्रत्याशी घोषित किया है, तब से यहां के एक स्थानीय नेता और सरकार के काबीना मंत्री ने साजिश रचना शुरू कर दिया था और उसी साजिश में उमेश पाल की हत्या हुई।